बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, आज की ये वीडियो मुझे अर्जेंटली रिकॉर्ड करनी पड़ी है क्योंकि आप लोग पर्सनली तौर पर मुझे इतने ज़्यादा मैसेज कर रहे हैं, वीडियो पर भी आप लोग कमेंट्स कर रहे हैं जो मैं सुबह ही मैंने अपलोड किया है इंटर्नशिप से रिलेटेड। आप लोगों को पता है ना कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी की अनाउंसमेंट हुई थी, तो मैंने आप लोगों के साथ मीन की अपडेट शेयर की हुई है कि आपने कैसे अप्लाई करना है। तो उस वीडियो पर आप लोगों के इतने ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं, हर कैंडिडेट्स एक ही कमेंट्स कर रहा है कि सर हमारा अप्लाई नहीं हो रहा, हमारा ये एरर आ रहा है, हमें प्लीज़ गाइड करें। तो मैंने वैसे कमेंट सेक्शन में आप लोगों की जो मेन मिस्टेक थे ना, जो तमाम कैंडिडेट्स कर रहे हैं वो पिन कर दिया था, लेकिन कुछ कैंडिडेट्स ने ऑलमोस्ट हर कैंडिडेट्स वो कमेंट्स उसने रीड किया ही नहीं और उसी इंस्ट्रक्शन को फॉलो किया ही नहीं, तो इसी वजह से आपका अप्लाई नहीं हो रहा। तो सोचा मैं एक सेपरेट वीडियो बना देता हूँ ताकि फर्दर और भी जिन कैंडिडेट्स के साथ ये प्रॉब्लम आ रही है ना, तो वो भी ईजिली अप्लाई कर सकें। तो आपने कौन सी मिस्टेक नहीं करनी अप्लाई करते वक्त। देखें, सबसे पहले मैंने आपको बताया था ना कि आपने रजिस्टर पर क्लिक करना है। एक चीज़ और नोट कीजिएगा, मैं अप्लाई के हवाले से ना एक कंप्लीट प्रोसीजर बता चुका हूँ कि आपने कैसे कैसे किन किन स्टेप्स को फॉलो करके अपने आप को रजिस्टर करना है, क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है हर उस कैंडिडेट्स के लिए जो अभी तक मीन के फ़ारग बैठा है, ग्रेजुएशन जिन्होंने अभी रिसेंटली किया है, ठीक है। या इससे पहले एक और क्वेश्चन आप नोट कर लें, कुछ कैंडिडेट्स पूछ रहे कि आज से तीन से चार साल पहले जिन्होंने ग्रेजुएशन किया क्या वो भी एलिजिबल हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन आपने एज क्राइटेरिया को मद्देनजर रखते हुए अप्लाई करना है, क्योंकि थर्टी ईयर्स आपकी एज होनी चाहिए, थर्टी ईयर्स से अबव नहीं होनी चाहिए, बिलो वाले कर सकते हैं या थर्टी ईयर तक वाले, ठीक है। तो मेन मिस्टेक की बात कर लेते हैं। देखिए, आपको मैंने कहा था कि आपने लैपटॉप के जरिए अप्लाई करना है, अगर वैसे ना भी करें तो मोबाइल के जरिए भी हो जाता है। तो इस फॉर्म में जो ईमेल का ऑप्शन है ना, जो आपने ईमेल आईडी अपनी ऐड करनी है, तो बहुत सारे कैंडिडेट्स एक ही मिस्टेक कर रहे हैं कि जो ऑलरेडी आपकी जीमेल आईडी बनी हुई है तो आप इधर वही लगा रहे हैं, तो आपने ये गलती नहीं करनी। मैंने कमेंट सेक्शन में भी आप लोगों के साथ ये बात शेयर की हुई है, आप नई आईडी बना लें या कोई ऐसी आईडी हो जो आपने ऑलरेडी कहीं भी नहीं लगाई हुई, वो आपने इधर टाइप करनी है, ठीक है। नेक्स्ट, कुछ कैंडिडेट्स के साथ ना पिक्चर का भी इशू आ रहा है, तो आपने अकॉर्डिंग टू क्राइटेरिया ही पिक्चर अपलोड करनी है, ठीक है। बाकी मैं उम्मीद करता हूँ तमाम कैंडिडेट्स ये फिलहाल तो मीन के क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे होंगे, लेकिन ईमेल की जो मिस्टेक कर रहे हैं ना, इसी वजह से आप नहीं रजिस्टर हो पा रहे, ठीक है। तो ईमेल की आईडी नहीं बनाएं, फर्दर अपनी तमाम इन्फॉर्मेशन को ऐड करें, रजिस्टर पर क्लिक करें तो आपका अप्लाई हो जाएगा। नेक्स्ट प्रोसेस मैंने आपको बताया हुआ है कि आपको ईमेल आएगी जो आपने मीन के ईमेल इधर लगानी है, ठीक है। तो फर्दर उस ईमेल पर आपने वेरीफाई करना है, मीन के जो आपने ईमेल बनाई है उसको पासवर्ड के जरिए लॉगिन कर लेना है। नेक्स्ट फिर जो प्रोसेस है ना वो मैं एक सेपरेट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर चुका हूँ। तो ये थी आज की वीडियो जो आप लोग काफ़ी ज़्यादा क्यूरीज आ रहे थे इससे रिलेटेड। फिर भी अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, भाई आपका लाजमी जवाब देगा। तो आखिर भाई यही कि अल्लाह पाक आपको आपके हर नेक मकसद में कामयाब फरमाए, अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत का नज़ूल फरमाए। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।